आप देख रहे हैं mk न्यूज़ इंडिया और मैं हूं आपके साथ इमरान खान। अभी हम उपस्थित है छातापुर। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि पर्यावरण सांसद के नाम से आप जानते होंगे भली भांति, जिनका नाम है रामप्रकाश रवि जी, जिनको पर्यावरण सांसद का उपाधि भी मिल चुका है, जो पर्यावरण के क्षेत्र में कई सारे काम करते हैं, वृक्ष लगाते हैं और हरियाली, जल जीवन हरियाली का एक सरकार का महत्वाकांक्षी योजना है। तो वो तो जो सरकार के तरफ से होता है होता ही है, लेकिन अपने मन को हरियाली रखने के लिए जो हमेशा तत्पर रहते हैं और क्षेत्र में चाहे वो किसी भी कार्यक्रम हो या किसी का बर्थडे हो या किसी का शादी विवाह हो, वहाँ पर पहुँच करके एक संदेश और उपदेश लोगों को ज़रूर देते हैं पर्यावरण संरक्षण के लिए, ताकि पर्यावरण जीवित रह सके। और वहाँ पर वृक्ष लगाने का उपदेश देते हैं, वहाँ पर गिफ्ट के तौर पर लोगों के बीच वृक्ष वितरण करते हैं और बांटते हैं। तो आज हम बात करते हैं रामप्रकाश रवि जी से, आपको बताते हैं, जानकारी देते हैं उनके ही द्वारा कि क्या कुछ वो उनकी ज़िंदगी में वो कैसे इस कार्य को कर पा रहे हैं, कितने लोग मिल के कर रहे हैं और क्या है उनका लक्ष्य, क्या है मुहिम, उस पर हम अभी चर्चा करें। अभी बात करने के लिए हमारे साथ तैयार है राम प्रकाश रवि जी। एमके न्यूज़ इंडिया में आपका स्वागत है। सर, क्या आप जो है पर्यावरण संरक्षण को लेकर के तत्पर रहते हैं हमेशा, और कब से आप इस कार्य को पूरा कर रहे हैं?
हरित प्रणाम साथियों, सबसे पहले मैं एम के न्यूज़ इंडिया के ब्यूरो चीफ का हार्दिक अभिनंदन करना चाहूँगा कि इस समय आप हमारे पास आए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
चूँकि मेरा एक्सीडेंट भी हुआ था, आपने मेरा हालचाल जाना, इसके लिए हरित आभार। मैं बताना चाहूँगा, मैं 2008 में जो बिहार में सबसे बड़ी त्रासदी आई थी, कुसहा त्रासदी, उसमें मैं पानी में बह गया था। बड़ी मुश्किल से गांव के लोगों ने केले के नाव का सहारा लेकर के मुझे उस बाढ़ के विभिका विभीषिका से बचाया। मुझे लगा कि मैं अब दोबारा इस धरती पे नहीं आ पाऊँगा, लेकिन प्रकृति को मेरे जाने का गम था। प्रकृति ने मुझे नया जीवन दान दिया। तो मैंने बाढ़ के पानी में बहते हुए ही मन ही मन संकल्प ले लिया था कि जिस प्रकृति ने मुझे दोबारा जीवन दान दिया, मैं सारा जीवन उसी प्रकृति के लिए काम करूँगा।
उस दिन से मैं जहाँ भी जाता, जैसे भी होता, पेड़ पौधे लगाना चालू कर दिया, बचाना चालू कर दिया। मुझे लगा कि मैं अकेले इसे कहाँ तक ले जाऊँगा, कितना कर पाऊँगा। फिर 5 जून 2016 को मैंने पर्यावरण संरक्षण आंदोलन नाम की एक मुहिम चलाया। ये न तो किसी सरकारी संस्था से कोई मदद लेती है, न किसी एनजीओ से। इसमें जुड़ने वाले लोग केवल पर्यावरण के लिए काम करते हैं, अपने स्वेच्छा से, अपनी इच्छा से।
नहीं, आप जो ये पर्यावरण संरक्षण आंदोलन एक मुहिम चलाया, तो इसमें एक फंड की बहुत बड़ी ज़रूरत होती होगी कि फंड कहाँ से लाए, और अगर पेड़ की बात होती है तो किस टाइप के पेड़ सब लगाते हैं आप?
जी, सबसे ज़रूरी चीज़ तो फंड की आवश्यकता होती है। मैं उससे पहले बता दूं कि ये ग्लोबल वार्मिंग की समस्या भारत ही नहीं, संपूर्ण विश्व की है। बहुत सारे बैठकें, बहुत सारे इस पे निर्णय लिए जा चुके हैं। सभी राष्ट्र अपने अपने हिसाब से कार्बन मोनोऑक्साइड की कमी को कम कम करने के लिए अपने अपने प्रयास कर रहे हैं, लेकिन काफ़ी नहीं है। जब तक इसमें जन सहभागिता नहीं होगी, हम अपने पर्यावरण की संरक्षण नहीं कर पाएंगे। मुझे लगा कि हम भी एक टीम बना के एक मुहिम चलाकर लोगों को अधिक से अधिक जोड़ें।
आपके टीम में अब तक कुल कितने लोग हैं?
वैचारिक रूप में अभी हमारे टीम में 120 से अधिक देशों के 5 लाख से अधिक लोग जुड़े हुए हैं, जो अपने खर्चे से स्वयं कर रहे हैं। जो नहीं कर पा रहे हैं वो हमारे टीम का मदद करते हैं। बहुत सारे युवा हैं जो अपने खर्चे से, जैसे कोई जॉब में है, वो पौधे लगाने नहीं जा पाते हैं तो वो हमारे टीम का आर्थिक रूप से मदद करके पौधे लगाने में सहयोग करते हैं।
तैयार किया पर्यावरण संरक्षण आंदोलन, तो इसके लिए आप हर चीज़ बता रहे हैं, लेकिन फंडिंग का भी जो है आप, जैसा कि आपकी माली हालत को मैं देख पा रहा हूँ, जो एक जड़ से भी आपकी जो स्थिति है, जो घर से एक बयां होती है, वो स्थिति में नहीं है। जबकि एक बड़े से बड़े जो इन्वेस्टर है, कई सारे बहुत बड़े बिजनेस में वो अपना पैसे लगाते हैं, लेकिन इस तरह का जो नेक कार्य होते हैं वो बहुत ही कम देखने को मिलता है। आपने जो पेड़ लगाया, इसके लिए आपके मैं सोशल मीडिया से जुड़ा हूँ, तो कई सारे आपको अवार्डेड मिला, तो कैसा कैसा अवार्ड मिला और कहाँ से किस तरीके से आपको मिला है?
सबसे आपने पहले पूछा कि किस प्रकार के पेड़ लगाते हैं। मैं हर एक प्रकार का पेड़ लगाता हूँ, चाहे उसका कई कारण हो सकते, जैसे पीपल, बरगद, नीम, आम, कटहल, लीची। तो मैं जगह को देखते हुए पेड़ लगाता हूँ। जैसे कोई मंदिर परिषद हो या मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो, तो वहाँ फलदार पेड़ देते हैं। किसी के घर पे शादी में, मुंडन में, श्राद्ध में देना हो तो फलदार पेड़ देते हैं। सार्वजनिक जगहों पे छायादार लकड़ी वाले पेड़ अधिक लगाते हैं और लगाने के साथ साथ उनके सुरक्षा का सबसे अधिक ध्यान रखते हैं, क्योंकि लगाना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, पेड़ों को बचाना सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। तो हम पेड़ लगाने के साथ साथ बचाने का भी प्रयास करते हैं। किताबों में हमने पढ़ा है, बड़े बुजुर्गों, बड़े बड़े पर्यावरणविदों ने कहा है कि आप जब भी यात्रा के लिए निकलते हो तो अपने साथ कुछ न कुछ बीज लेकर चलो, जहाँ भी खाली जगह मिले वहाँ गिराते चलो। मैं चूँकि आप देख पा रहे हैं कि एक मजदूर क्लास का आदमी हूँ, मैं जब भी यात्रा पे गया हूँ, अभी तक भारत के 19 देशों में मजदूरी करने गया, मैं जहाँ भी गया अपने थैले में बीज लेके गया। इन बच्चों सबसे जो भी बीज उपलब्ध होता है या मैं खुद जाके बीज को चुनता हूँ, लाता हूँ और वो रास्ते के लिए ले जाता हूँ और वहाँ गिराता हूँ। मैं अब तक 19 राज्यों में अपने हाथ से पेड़ लगा के आया हूँ।
जैसा कि आप सुन पा रहे हैं रामप्रकाश रवि जी को, जो उनका कहना है कि जब अभी तक इन्होंने 19 राज्यों में अपने हाथों से पेड़ लगा चुके हैं, ये बहुत ही बड़ी चुनौती है। और ये इस मुहिम में अगर मुझे मेरी माने तो इसमें सरकार को भी सपोर्ट करना चाहिए और सरकार को भी इसके सामने आना चाहिए। कुछ दिन पहले एक न्यूज़ आई थी और आप जलवायु परिवर्तन मंत्री हमारे यहाँ के जो नीरज कुमार सिंह बबलू जी हैं, आप उनसे भी मिले थे और क्या वहाँ से आश्वासन मिला था?
जी, आपने सही सुना। माननीय मंत्री जी ने हमें बुलाया था एक कार्यक्रम के दौरान, उनसे बहुत अच्छी मुलाकात हुई, बातें भी हुई। उन्होंने मेरे बारे में जानकर खुशी जाहिर की और मुझे शाबाशी दी कि आप इतने अच्छे काम कर रहे हो। उन्होंने अपने ऑफिशियल आईडी से भी हमें हर एक महीने एक निश्चित आर्थिक मदद करने का आश्वासन दिया था। चूँकि आठ नौ महीने बीत चुका है, वो आश्वासन आश्वासन ही अभी तक है, अभी तक कोई मदद नहीं मिला है।
यानी कुछ भी जो सोशल मीडिया से हो या जो भी आपसे कमिटमेंट किया कि जो मदद होगा, तो वो अब तक कुछ नहीं मिला आपको?
जी नहीं, अभी तक उस, उनके द्वारा कोई मदद नहीं की गई है। आपने एक सवाल और पूछा था कि आपको इन कार्यों के बदौलत कौन-कौन से अवार्ड मिले हैं। मैं बता दूं, मेरे निस्वार्थ सेवा को देखते हुए मुझे 40 से अधिक छोटे बड़े अवार्ड मिले हैं। उनमें सबसे अधिक महत्वपूर्ण जो भारत के वन पुरुष जिनको कहा जाता है the forest man of India, Jadav Molai Payeng Assam से हैं, और नर्मदा बचाओ के अभिनेत्री जिसे विश्व ही नहीं दुनिया के सभी लोग जानते हैं, मेघा पाटकर के द्वारा पर्यावरण सांसद की उपाधि प्रदान की गई। हाल ही में 2021 में वर्ल्ड एनवायरनमेंट काउंसिल के द्वारा मुझे वर्ल्ड एनवायरनमेंट अवार्ड से भी नवाजा गया।
जी।
इसके अलावा ट्री मैन ऑफ इंडिया, Treeman environment warrior, global green award,
यानी बहुत इस तरह के जो भी अवार्ड होते हैं।
बहुत सारे छोटे बड़े अवार्ड मुझे मिले हैं।
अवार्ड तो बात ठीक है, जहाँ भी जाते हैं अवार्ड होता है, सम्मानित किया जाता है और हौसले बुलंद होने के लिए, हौसले बुलंद रखने के लिए तो अगर सम्मानित की बात होती है तो वहाँ पर ख़ुद अपने आप को गर्वान्वित महसूस करते होंगे। आ, लेकिन वहाँ से कुछ ऐसा आ, कुछ मदद आप लोगों को मिल पाता है या नहीं मिल पाता?
जी नहीं, अभी तक तो कोई मदद नहीं मिला है। जैसा कि आप मेरे स्थिति को ग्राउंड ज़ीरो पे देख रहे हैं, दुनिया के लोगों को लगता है कि मैं बहुत बड़ा करोड़पति हूँ, क्योंकि मेरा जो समर्पण है, मेरा जो पर्यावरण संरक्षण के प्रति जुनून है, उसे देखकर किसी को नहीं लगता है कि मैं इसका मदद करूँ। उन्हें लगता है कि आप, मैं बहुत बड़ा धनी आदमी हूँ।
यानी आप जो कर रहे हैं, जो आपके अंदर जो जुनून है, उस चीज़ को आ, आ, कोई बिजनेस से तोल रहे होंगे या कोई आपके बैकग्राउंड, बेस्ट बैकग्राउंड से तोल रहे होंगे कि हर कोई ये संभव नहीं है कि कर पाना। ये वाकई काबिल तारीफ़ है कि आपने जो अब तक कर रखा है ये किसी आम आदमी के बस की बात नहीं है, जो एक ग्राउंड लेवल से आप काम कर रहे हैं। तो ये प्रेरणा जो है आपको तो एक बाढ़ विभीषिका में जो परेशानी हुई उसको लेकर के मिले, आगे का क्या आपका लक्ष्य है इसको लेकर?
मैं इनके साथ ही एक और मुहिम चला रखा हूँ, हर हाथ पौधारोपण यज्ञ।
जी।
चूँकि किसी एक के बस की ये बात नहीं है, जब तक मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि जब तक जन जन का सहयोग इसमें नहीं मिलेगा, जैसे जल जीवन हरियाली बिहार सरकार के द्वारा चलाई जा रही है, जब तक इसमें जन सहयोग नहीं मिलेगा तब तक ये सफल नहीं हो पाएगा। जल बचाने की बात हो, बिजली बचाने की बात हो, करने के लिए तो बहुत सारे लोग बातें करते हैं, बातें
बड़ी बड़ी लंबे लंबे बातें करते हैं, बड़े बड़े वादाएं करते हैं। जी।
लेकिन धरातल पे हमें उसको करना है, लोगों से करवाना है, लोगों को प्रेरित करके करवाना है। बोलने और करने में बहुत फ़र्क होता है। किताबों में पढ़ लेने से नहीं होगा, ये सरजमी पे करना होगा, इस मिट्टी के साथ मिलकर करना होगा। अब देखिए जल बचाने की कितनी बड़ी बड़ी मुहिमें चल रही है, नदियों को बचाने की मुहिमें चल रही है, लेकिन आज जल की कितनी बर्बादी हो रही है, पेड़ों की अंधाधुंध कटाई हो रही है, इसे कोई देखने वाला नहीं है, रोकने वाला नहीं है। मैं भारत के लमसम जितने भी बड़े से बड़े पर्यावरण के क्षेत्र में कार्य करने वाले लोग हैं उनसे जुड़ा हूँ। कल दिल्ली के जंतर मंतर पे एक बहुत बड़ा धरना प्रदर्शन है, चूँकि उसमें मैं भी आमंत्रित था और स्वस्थ होने के कारण मैं नहीं जा सकता हूँ। देश के सभी राज्यों से जो भी पर्यावरण प्रेमी है वो जंतर मंतर पे कल धरना प्रदर्शन करेंगे। जलवायु परिवर्तन, भूमि संरक्षण, जल संरक्षण को लेकर के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को इसके लिए ज्ञापन भी सौंपा जाएगा। तो मैं सबों से मिलकर इस दुनिया को ग्लोबल वार्मिंग से बचाने के लिए। सबका एक ही जड़ है, आप पेड़ बचाओगे, पेड़ और जल दोनों एक ही पर्याय है। जल जब तक पेड़ नहीं होगा जल नहीं बचेगा। क्योंकि
जैसा कि मैं अभी देख पा रहा हूँ कि आप तो कह रहे हैं कि पर्यावरण और जल जो संरक्षण होना चाहिए वो नहीं हो रहा है, और अगर आ, कुछ करना है तो ये काम ज़रूर करें, क्योंकि आने वाले समय में जो सबसे ज़्यादा अगर संकट होने वाली है तो इसी चीज़ को लेकर के होने वाली है। अभी देख पा रहा हूँ कि आप अस्वस्थ हैं और जैसा कि आप जानकारी मुझे पहले दिए हैं कि एक्सीडेंट हुआ, क्या किस कैसे हो गया ये और इसको लेकर करके आप क्या कुछ इलाज चल रहा है?
ये दो पाँच की बात है, रात सवा दस बजे के आसपास मैं किसी रिश्तेदार को जो दिल्ली से आया हुआ था छातापुर बस स्टैंड से लेकर आ रहा था। उसी समय पड़ोस के गांव के ही कुछ युवा बारात जा रहे थे। वो आपस में ओवरटेक करने के चक्कर में मेरे साइड आकर, चूँकि मैं उन लोगों को देखकर रुक सा गया था, वो अनुमान नहीं लगा पाया और सीधे मेरे पैर में ठोक दिया, जिससे मेरे पैर के दाहिने पैर की चार उंगलियां फ्रैक्चर हो गई, जिसमें एक को नहीं बचाया जा सका। फिलहाल मैं रेस्ट कर रहा हूँ। रेस्ट करने के साथ साथ चूँकि पर्यावरण के बात किए बिना, पेड़ लगाए बिना मेरा मन जरा सा भी नहीं रुकता है। मैं
यानी अभी आप नहीं कर पा रहे हैं जो जी।
जिस स्तर से मैं कर रहा था, फिर अभी भी कर रहा हूँ। अभी भी इस स्थिति में भी पाँच से सात पौधे दूसरों को गिफ्ट करके मैंने उन्हें बोला कि आप इन्हें लगाओ, बचाओ। अब अभी वर्तमान की स्थिति में कोरोना ने सबको जगा दिया है कि ऑक्सीजन की क्या महत्ता होती है। उसी प्रकार आज से पाँच से सात साल के बाद जल की आवश्यकता समझ में, चूँकि अब भी तो समझ बीस रुपए लीटर जल पीना आम आदमी की बस की बात नहीं है। एक केजी चावल जो खरीद नहीं पा, पा रहा है, भूखे मर रहे हैं, इतनी भूखमरी, वो जल कहाँ से खरीद कर पी पाएंगे। जो मूलभूत आवश्यकता है, जल, वायु, ये खरीद कर, जब अनाज खरीद कर लोग नहीं जी पा रहे हैं तो ये कहाँ से जिएंगे। इस प्रकार से तो धरती का विनाश ही निश्चित है। और आने वाले दिनों में अगर आज हम नहीं संभले तो आने वाले दिनों में इस धरती को विनाश होने से कोई नहीं बचा सकता है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सबसे पहले mk news india को देख रहे सभी दर्शकों से मैं खास आग्रह करूंगा, इनके बाहर विभिन्न सोशल मीडिया माध्यम से अगर कोई देख पा रहे हैं तो उनसे निवेदन करूंगा कि ये जिम्मेवारी सरकार पे आप न छोड़ें, कि ये मत कहें कि ये सरकार आएगी तो वो सलट लेगी, वो कर लेगी, क्योंकि सरकार को बहुत सारी काम है।
जो काम आपको खुद करना है, जैसे पेड़ लगाना, बिजली बचाना, जल बचाना, विद्युत बचाना, ये आपको खुद करने होंगे। प्लास्टिक के उपयोग के लिए सरकार विभिन्न राज्य में बैन है, हमारे राज्य बिहार में भी बैन किया जा रहा है, बहुत सारे नियम कानून, लेकिन ये करेगा कौन? ये आपको और हम सबको मिलके करना है। आप प्लास्टिक के जगह कपड़े थैले का उपयोग करो। जब भी कोई भी खुशी अथवा गम का मौका हो आप पेड़ लगाओ। ज़रूरी नहीं है कि डेली पेड़ लगाओ, मैं किसी को नहीं बोलता कि आप डेली पेड़ लगाओ। जब भी खुश होते हैं हो आप पेड़ लगाइए। कोई गम होता है तो गम को दूर करने के लिए पेड़ लगाइए। ज़रूरी नहीं है कि आप अपने घर में लगाओ। आप।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने सुना रामप्रकाश रवि को, इनका कहना है कि आप जिस परिस्थिति में हो आप एक पेड़ जरूर लगाएं, चाहे वो खुशी हो या गम हो या जो भी हो। आप हमेशा पेड़ बचाइए, जल संरक्षण कीजिए, जल बचाइए, विद्युत बचाइए, तभी जा कर के हमारा देश और हम सभी तरक्की कर पाएंगे। तो ये सबको समझने की ज़रूरत है। जो एक सुदूर गांव में रहकर रामप्रकाश रवि जी ने जो एक सांसद, पर्यावरण सांसद का उपाधि प्राप्त किए हैं, ये आपको, हमें भी, सबको उपाधि प्राप्त करने की कोशिश करनी चाहिए और हम सब में वो जुनून होनी चाहिए कि हम भी एक ऐसा योद्धा बने, पर्यावरण योद्धा बने, जल संरक्षण योद्धा बने और सभी जगह अपना सेवा जरूर दें। तो आपने सुना रामप्रकाश रवि जी को। फिलहाल इतना ही, बने रहे mk न्यूज़ इंडिया के साथ। फिर मिलते हैं अगली खबर में। और आप हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक या अन्य सोशल नेटवर्क पर देख रहे हैं तो फॉलो एंड लाइक जरूर करें।
माँ पार्वती हेल्थ केयर, हमारे यहाँ सभी प्रकार के ऑपरेशन एवं नॉर्मल डिलीवरी की उत्तम व्यवस्था 24 फोर इंटू सेवन उपलब्ध है। तो आज ही संपर्क करें बस स्टैंड से पूरब Chhatapur Supaul, mobile number nine five seven zero two seven one two four seven.